दोस्तो इस वीडियो में हम अपना डिलीट फोटो रिकबर करना सिखेंगे और दोस्तो इस वीडियो में मैं आप लोग को डिलीट फोटो रिकबर करने के दो तरीके बात आने वाला हूं तो दोस्तो अगर आप भी अपने फोटो को डिलिट कर दिये हैं या फिर गलती से आपके फोन से आपका फोटो डिलिट हो चुका है या फिर आप अपने फोन को रिसेट कर दिये हैं जिसके उज़र से आपके फोन से आपका सभी फोटो डिलिट हो चुका है और अभी आप उन थोड़ा सा भी skip कर देते हैं तो आप अपना डिलीट फोटो रिकाबर नाई कर पाएंगे इसलिए दोस्तो इस वेडियो को काई पर भी skip मत पिजेगा वेडियो को complete देखेगा तो दोस्तो चले चलते हैं फोन के इस्क्रीन पे तो दोस्तो डिलीट फोटो को रिकाबर करने के अपस अपने फोन में लाने के लिए सबसे पहले आपको अपने फोन में Gmail को open करना हैं फिर यहाँ पर ऊपर अपने पर फाइल पे कलिक कर देना हैं उसके बाद यहां पर Google एकाउंट पे कलिक कर देना हैं और दोस्तो वीडियो में आगे बंदाश पाले इस वीडियो को उसके बाद दोस्तों यहां पर ठाड नबर पर जो एक आपसंद कर आए, डेटा एन प्राइवसी का अब आपको इस पे क्लिक कर देना है, फिर यहां पर इस तरह से निचे के तरफ इस क्रोल करना है, फिर यहां पर जो एक आपसंद कर आए, content is saved from google service का अब आपको इस पे क्लि कर देंगे यहां पर एक नेव पेजो पाना जाएगा तो दोस्तों अब आपको यहां पर नीचे के तरफ इस्क्रोल करना है और जैसे नीचे के तरफ इस्क्रोल करेंगे यहां पर आपको एक आपसन दिखेगा फोटो का तो दोस्तों आपको इस पर क्लिक कर देना है और जैसे मेरे फोटो पके क्लिक कर देंगे आक फोन के सभी डिलीट फोटो यहां पर आपको दिखने को मिल जाएंगे। दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं मेरे फोन के 2023 के 2022 के 2021 के 2020 के यहां तक कि दोस्तों यहां पर नीचे 2019 का भी डिलीट फोटो दिख रहा है यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तों जनौरी 2019 का भी डिलीट फोटो यहां पर दिख रहा है यहां पर आप देख सकते हैं दोस्त तो दोस्तों उनको रिकबर करने के लिए याँ पर उपर इस थिरी डट पे क्लिक कर देना है फिर याँ पर सलेक्ट फोटो पे क्लिक कर देना है उसके बाद उनमें से जिस भी फोटो को रिकबर करना चाते हैं अब आपको उनको यहाँ से इस तरह से सलेक्ट करना है इस तरह स यही डाउनलोड पे क्लिक कर देंगे आपका एफोटो डाउनलोड होना इस्टेट हो जाएगा और कुछी दिर में आपका एफोटो डाउनलोड हो जाएगा तो दोस्तों इनको देखने के लिए आपको यहां से सिधे बेक हो जाना है फिर आपको अपने फोन में फाइल मनेज पर दोस्तों फोन रिसेट होने के वज़े से आपका फोटो डिलेट हुआ है तो फोन रिसेट होने से पहले आप जो जीमेल उज़ करते थे पहले उस जीमेल को अपने फोन में रिकवर कर लेना है फोन रिसेट होने के वज़े पहले आपका फोटो डिलेट फोटो डिलेट फोटो डिलेट लिकर सेर्च कर देना है उसके बाद यहाँ पर जो एक अप्लिकेशन दिखे रहा है फाल रिकवरी और फोटो डिकवरी के नाम से अब आपको इस अप्लिकेशन को इनिस्टाल कर लेना है दोस्तो आप इस अप्लिकेशन को अच्छे से देख लिजिए इसको 4.4 की रेटिंग है और इसको 50 मिलिया लोगों ने डाउनलोड कर रखा है इनिस्टाल कर रखा है तो दोस्तो आपको भी इस अप्लिकेशन को इनिस्टाल कर लेना है अपने फोन में डाउनलोड कर लेना है उसके बाद यहां से बेख हो जाना है फिर आपको अपने फोन में इस अप्लिकेशन को ओपन कर लेना है दोस्तो एक फिर यह फैत यहां पर एट दिखने को मिल सकता तो इसको यहां से skip कर देना है फिर यहां पर system में set करके उपर इस पर click कर देना है फिर यहां पर नीचे start पर click कर देना है उसके बाद यहां पर आपसे एक आदो permission मांगा जाएगा तो अब आपको इन permission को यहां से allow कर देना है और जिसे ही इन permission को allow कर देंगे यहां पर एक आइडियो डोकमेंट्स कोंटे के उगर अभी रिकबर कर सकते हैं लेकिन दोस्तों आमें फोटो रिकबर करना है इसलिए यहां पर पाले वाले आप्शन पे फोटो वाले आप्शन पे इस तरह से क्लिक कर देना है फिर यहां पर नीचे अलाव पे क्लिक कर देना है उसके आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेना है तो चली आम यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेते हैं और कुछी दिर में आपके सभी डिलीट फोटो यहाँ पर आपको दिखनक मिल जाएंगे यहाँ पर उपर आल पे क्लिक कर देना है आपके फोन से जितने भी फोटो फोटो है तो दोस्तो इस तरस आपके विफोन से जितने भी फोटो डिलिट हुए होंगे सब यहां पर आपको दिखनक मिल जाएंगे तो दोस्तो उनमें से जिस भी फोटो को रिकबर करना चाते हैं अब आपको उनको यहां से इस तरस से सलेक्ट करना है फिर यहां पर उपर पे क्लिक कर देना है और जैसे रिकबर पे क्लिक कर देंगे आपका फोटो रिकबर होना स्टार्ट हो जाएगा दोस्तो एक फिर यह फे तो यहां पर एड़ दिखना को मिल सकता है तो इसको यहां से स्किप कर देना है और कुछी दिर में दोस्तो आपका यह डिलिट फोटो र कर दिजेगा और अभी तक आप मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं तो चानल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और दोस्तों अगर आपका डिल फोटो रिकवर नहीं हुआ है तो भी कमेंट में जरूर बताएगा ताकि मैं आपके लिए एक और वीडियो ला सकूँ